लेटेस्ट अपडेट्स के लिए अल्टरा चनल्स को सब्सक्राइब करें और बेल आइटन को प्रेस करें आपके महाशिरारी दर्बुशी हें विश्वना आज की परंवन दिन हम सबचित अपके दिव्य अलाओक के एवम विराध परूप केिदर्शन करने जोगा हाँ स्वाम्य आज की परंपाज दिन आपके विराधुव के दर्शन करना तो हम सबका 12 भागी है है कि हम सब शिभख्तों पर खेने प्रिपाक लें हमें अपने अलोकिक स्वरूप का दर्शिन कराएं परात्परप्रम्परमेश्वर्थ भगवान भोले ना थकी जैश्व अमारे इस स्विराठ स्वरूप के दर्शन के साथ साथ आप सभी के मन में यदी कोई जिग्यासा हो तो उसे निस्तंकोज प्रस्तुत करें बोले नात मेरी अज्ञानता को शमा करें मैं शिव तत्व के उद्देश को समझने का इच्च्पू लोक कल्यान लोक कल्यान ही शिव तत्व का मुख्य उद्देश्य है इंद्रदेव प्रव्व्व्व आपके द्वारा रचित विठान के अनुसार श्री भ्यम्माजी सिष्टी की रचियता है श्री हरी विष्णू शिष्टी के पालक है और आप बहादेव शिष्टी के संकारक है तो महाकाल है और शिवतक्त्यों का उद्देश्य लोग कल्याण भी है तरहूं इस शिवतक्त्यों के रहस्य को इस पश्ट को समझाए देवराज ये सत्य है कि हम स्रिष्टी विधान में विनाश्ट के अधिपति महाकाल है किन्तु आप ये सत्य कैसे भूल गए कि हमने ही समुद्र मंथन से निकले हला हल काल कूट विश्ट को अपने कंठ में धारण कर प्राणी मात्र के जीवन की रक्षा की भूले नात शिरे ब्रम्हाजी शिरे हरी विश्णूजी एवं इस स्रिष्टी के रचना आपनी इक्षा द्वारा ही संभूंगे आपकी इस एक्षा का आधार क्या है देवी सरस्वती इस शिविच्छा का आधार है शिव तत्व की सर्व व्यापक्ता कारण की ये समस्त स्रिष्टी मुझ में समाई हुई तथा मैं इस समस्त स्रिष्टी के कण कण में विद्यमान पंज तत्म और सत्रज तमोगुण मुझ से ही प्रकट होते हैं मैं प्राणी मात्र के भिदे में स्थित आत्मा हूं मैं ही समस्त स्रिष्टी का आधी मध्य और अंत्म महादेव जी कृपा करके बताएं कि शिव तत्व के उत्पत्ती कैसे संभव हुई देवी लक्ष्मी मेरी उत्पत्ती को न तो देवता जानते हैं और नहीं रिशीजन क्योंकि मैं इन सभी का जनक आदिदेव परात पर ब्रह्म मैं अर्जन्मा अविनाशी तथा अनादी भूम नमस्षिवा प्रभू कृप्या बताएं कि आपको प्राप्त करने का मार्ग क्या है भक्ति भक्ति ही मुझे प्राप्त करने का एक मात्र मार्ग है नारद प्रेम तधा समर्पन सहित मेरे पंचाक्ष्री मंत्र का जब करने वाले भक्त को मैं वो ज्यान प्रदान करता हूं जिससे वो मुझ्षिव तत्व को प्राप्त हो जाता है भोले नाथ भोले नाथ कृप्या बताए कि इस तृष्टी को विनाश से कैसे बचाया जा सकता है निर्मान और विनाश तो समय के काल चक्र पर निरंतर घूमने वाली प्रक्रिया है नारद किन्तु विनाश के अधिपति महाकाल सदाशिव यह विश्वास सवश्य दिलवा सकते हैं कि जब तक प्राणियों में धर्म और भक्ति का अंश शेष्ट तब तक यह स्रिष्टी विनाश से सुरक्षित स्वामी इस श्रिष्टी के लिए आपका आमर संदेश क्या है एहंकार अत्याचार तधा पाप की भावना को त्याग कर हर प्राणी अपना प्रतेक शण मुझे समर्पित कर अपने निर्धारित कर्तव्य का निर्वाह करें यही मेरा इस त्रिष्टी को संदेश है नित्य श्रिव पूजन ही जीव का एक मात्र कर्म और धर्म है ओम नमस्षिवाय पंचाक्ष्री मंत्र का जापके सभी दुखों का अंदिवार है तर्वेश्वार जगत रक्षक एवा महा शिम्रात्री पार्व की जैए कि अपनी अपनी जिग्यासाओं की उच्चेत उत्तर पाकर धन्य हो गया किन्तु जिस महान पर्व पर आप सभी हुआ हमारा अभिनंदन करने क्याला आश्पधारे थी उससे संबंधित एक भी प्रश्ण नहीं किया महानुभावों दिन विशेश नहीं होता विशेश होती है उससे संबंधित प्रेरक कथा जमाचराचर पति देभाती हम सब शिप भकतों पर क्रिपाकर हमें महा श्रीवरात्री पर्व से जुड़ी प्रेरक कथा का श्रवण करा देवर्शी न्हारात तुमी सुनाओ वो प्रेरक कथा कि हम तुमें मों कथा सुना सकते योगे कि दिव्वेद्रिष्टी प्रदान करते हैं तुम नमस्षिवाँ सुनो शिवभक्तों सुनो शिवभक्ति की महान तथा प्रेरख कथा सुनो हालगुन मास कृष्ण पक्ष की त्रयोदशी के दिन वन में रहने वाला गुरुद्रुभील अपने परिवार का पेट भरने के उद्देश से आखेट पर निकला गुरुद्रु भील एक हिर्णी पर अपना लक्ष साथ में उसके पीछे पीछे भाग रहा था हिर्णी की भागने की गतीव में दीवर थी बहुत प्रयास करने पर भी गुरुद्रु का लक्ष हिर्णी पर नहीं लग रहा था देखते ही देखते ही फिर्नी अद्रिश्य हो गए और गुरुद्रु अधाश और निराश हो गए ना जाने फिर्नी किस दिशा में चली गई है इस प्रेप पर जब कर देखता हूं क्याक कर बाए जाएगा है प्रुद्रु तू इस निरी प्राणी के प्राण क्यों हरना चाहता है इसने तेरा आखिर क्या अनिस्ट किया है जो तो इसके प्राणों के पीछे पड़ा हुआ है मैं जानती हूँ आपका छोड़ा हुआ दिर लक्षे तक पहाच के खाली हाथ नहीं लटता किन्तु आज मुझे देखने के पाशाद भी आपने दिर नहीं छोड़ा आपके सिंदुविदा में है और मेरे मरत्य की घड़ी तल चुकी है नहीं, नहीं मेरे मन में कोई दुविदा नहीं है। poisoning होगा सर्रान लगे के गालती है मैप से बित्ती करती हूँ, मुझे चोन दीजिए मेरे बच्चों के अदात मत करें, तुमिये चोड़ दिया हूँ К्ट्चे भूख से तलब तलबक दलबकर मर जाएंगे। नहीं, यह मैं नहीं होने दूगे, मेरे पती और बच्ची मेरी प्रदिक्षा पहला होंगे, बस मुझे इतना समय बेदीजी, कि उसे एक बार विलाओ, और कहने हों, कि यह हमारा अंतिम्मिलन है, बग्वान के लिए मेरी ही विद्धिस विकार कर लीजिए, और तुमने छल कि तो, तुम न लोटी तो, मैं एक माँ बच्चों की भूख का अर्ट समझती हूँ, मेरे छल के कारण आपके बच्चों का अनिष्ट हो, यह मुझे कभे सहनी होगा, मैं आऊंगी, अमश्या आऊंगी, यह मेरा बचल रहा, प्राणों के भाई के आगे वचन छुठे पर जा जाली या शिकारी के सामने शिकार हो, और वो उसे छोड़ दे, यह कैसे संभाव हो सकता है, समझ में नहीं आता कि मैं क्या करूँ, तुम रो रही हो, नहीं, मुझे तुपर दया हा रही है, तया, और मुझ पर, हाँ, क्यूकि मैं तुम्हारे दाम से में मुक्कार हूँ, जाओ, तुम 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 तुरंद चली जाओ यहांसे, अनेता सुभाव वशाथ में पकड़ा यह बाल चल जाएगा, और तुम्हारे प्राण पखेर, उड़ जाएगे, उस दशा में तुम्हारे परिवार वाले, तुम चली जाओ यहांसे, जाओ! इस तया भाव के लिए भाद भाद धन्यवाद, आपने अपना कर्ते भी पूरा किया, अब मैं भी करूँगे, राद में सबसे मिलने के उपरान यही आकर तुम्हारे सामने खड़ी हो जाओंगे, तुम मेरे प्रान हाल लेना, तुम शेकर जाओ, और जल्दी लोटकर आना, म तुम मैं तुम ठान हा法, तुम मैं भोड़ी हो जाओंगे, तो मैं तुम करूँगे करि重 भी कन पना हा। मजहस के नहीं आरा मैं क्या कर ऊंग क्या मोरा है ये मेरे मन को क्या हो ना मैने हिख चूसक भाऊं को पहले कभी नहीं समझा पूजि मुझे अपने आपको संभालना होगा शिकार करना मेरा क्रम के धर्म है मैं से नहीं छोड़ सकता नहीं नहीं मुझ पर दया करो मैं तो यहां अपनी बेहन को ढूंडने आई थी वो घर नहीं पहुची उसका परिवार उसके लिए बहुत चिंतर है चिंता मत करो अब तक तो वो घर पहुच गई होगी और कुछी देर में पुना यहां आती होगी तब मैं उसका शिकार करूं कि दूस्ते पहले नहीं नहीं मुझे छोड़ दो अच्छा इतनी देर के लिए छोड़ दो कि मैं घर जाकर देखाओं मेरी बहुत करी अत्वा नहीं मैं वचन देती हूं कुछी देर में मैं स्वेम तुमारा बांठ खाकर प्रांट प्यागने के लिए तैयार होकर आओंग कृप्या मुझ पर विश्वास करो चलो ठीक है मैं तुम्हारी भी प्रतेक्षा में यहीं बैठा रहूंगा आप तक नहीं है भाईया मजे बहा लग रहा है पिताजी को दूने गई है आते होगी मा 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 पिताडी नहीं आए पिताजी का पिताजी किसी शेर चीती या पालू का शिकार ना बन चुके हो कि और रहते हो Neymar, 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 Neymar